बॉलिवुद में आक्टर और डारेक्ट की जोडियों को तो आपने खूब देखा होगा लेकिन क्या आप जानते हैं बॉलिवुद में कई स्टार्ज ऐसे हैं जिनके फादर्ज ने उन्हें डारेक्ट किया किसी के हाथ सफलता लगी तो कोई रहा फ्लॉप तो चलिए दिखाते हैं आपको ऐसे ही कुछ स्टार्ज जिन्होंने अपने बेटे को डारेक्ट कर उनका करियर सवारा रितेक रोशन राकेश रोशन बॉलिवुट की इस जोड़ी को कोई कैसे भूल सकता है राकेश रोशन ने तो अपने बेटे की डेब्यू फिल्म को होना प्यार है के साथ ही ये हर किसी को साबित कर दिखाया था कि इन दोनों की जोड़ी आगे जाकर भी तहल का मचाने वाली है तभी तो कोई मिल गया क्रिश और क्रिश्ट री ने वॉक्स ओफिस पर जम कर कमाई की थी करन के स्टूडेंट बन बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुवात करने वाले आक्टर वरुन धवन भले ही आज लोगों के फेवरिट बन गे हो लेकिन वरुन को भी अपने पापा का सहारा लेना ही पड़ा अरे भई आपको में तेरा हीरो तो यादी होगी इस फिल्म को वरुन के पापा यानि डेविद धवन ने डारेक्ट किया था इतना ही नहीं इस फिल्म को काफी अच्छा रिस्पॉंस भी मिला था वहीं अब डेविद धवन बरुन को जुडवा टू में भी टारेक्ट कर रहे हैं वेल अब देखना वाकरी दिल्चस्प होगा कि क्या एक बार फिर से बाप बेटी की ये जोड़ी हिट होती है या नहीं अब बात करें बॉलिवुड के शाषा यानि शाहिद कुपूर की आपको साल 2011 में आई शाहिद और सोनम की फिल्म मौसम याद तो होगी आप ये भी जानते होंगे कि इस फिल्म को शाहिद के बापा पंकच कुपूर ने डारेक्ट किया था लेकिन लगता है लोगों को बाप बेटे की जोड़ी कुछ खास रास नहीं आई तबी तो फिल्म मौसम का बॉक्स ओफिस पर बुरा हाल रहा था वेसेस फिल्म के फ्लॉप होने के बाद दोनों ने दोबारा एक दूसरे के साथ किसी और फिल्म को लेकर हाथ नहीं आजमाया अबास मुस्तफा हाली में रिलीज हुई फिल्म मशीन में अबास ने बेटे मुस्तफा को डारेक्ट किया था ये फिर्म मुस्तफा की पहली फिल्म थी, मगर बॉक्स ओफिस पर ये कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई और बाप बेटी की जोड़ी फ्लॉप हो गई सनी द्यॉल करन द्यॉल एक जमाने में बॉलिवुट और राच करने वाले सनी द्यॉल अपने बेटी करन को जल्धी बॉलिवुट मी लॉश करने वाले हैं जी थे ने डिरेक्षण की कमान अपने हाथों में ले ली हैсь फिल्म का नाम पल-learning दिल के पास रखा गया है और इस फिल्म की शूटिंग शुरू भी हो चुकी है खेर अब ये देखना वाकि दिर्चस्प होने वाला है कि बॉक्स आफिस पर इन बाप बेटी की जोड़ी को लोगों का कितना प्यार मिलता है